ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। जुल्म के सारे हुनर हम पे यूँ आजमाए गए, जुल्म भी सहा हमने और जुल्मी भी कहलाए गए। क्या कुछ नहीं हो रहा हमारे देश में। जस्टिस गोगोई सुप्रीम कोर्ट के अहम जजों में शुमार था। अगर सख्त फैसले कहा जाए तो अलग ना होगा। इन्हें मरकज़ी हुकूमत की जानिब से यानी मोदी हुकूमत की जानिब से राज्यसभा मेंबर का ओहदा पेश करना यही साबित करता है अगर आप पार्टी के लिए कुछ करते हैं तो पार्टी भी आपका ख्याल रखती है। जस्टिस लोकुर का यह कहना कि अदालत इंसाफ का मंदिर होता है, इंसाफ का किला होता है और अगर आखिरी किला ही ढह जाए तो क्या कर सकते हैं। राष्ट्रपति कोविंद ने जब जस्टिस गोगोई का नाम राज्यसभा के लिए पेश किया तो ताज्जुब के साथ अफसोस का भी मुजाहरा कई लोगों की तरफ से किया गया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट मुल्क के सबसे आला इंसाफ का दरबार माना जाता है। जजों के हर फैसले को सर तस्लीम ख़म कबूल किया जाता है। अगर यही किसी पार्टी की हिमायत में आ जाए तो इंसाफ पर भरोसा करना धुंधला होने लगता है। सुप्रीम कोर्ट में गोगोई के साथ रहे जस्टिस कुरियन और जस्टिस लोकुर ने यह पहले ही ऐलान कर दिया था कि जब वह वज़ीर याफ्ता यानी रिटायरमेंट के बाद किसी भी सरकारी ओहदे पर फायज नहीं होंगे, क्योंकि कुछ उसूल लिखे बिना भी होते हैं। यही इंसाफ की तारीख होती है कि वह किसी का खिलौना नहीं बनते। हिंदुस्तान टाइम्स में लिखे एक मजमून में जस्टिस लोकुर ने यह पैगाम दिया कि जमहूरियत के अगर सुतूनों का काबिल एतमाद वापस बरकरार करने की ज़रूरत है। उन्होंने आगे यह भी कहा कि हाल ही में कुछ इंसाफ के फैसलों और हुकूमत के इक़दामात में ऐसा लगता है कि हमारे जजों को अपनी रीढ़ की हड्डी मजबूत कर हिम्मत दिखाने की ज़रूरत है। इस बात के माकूल दलाइल मौजूद हैं कि जो यह दिखाते हैं मुल्क का अदलिया दबाव में काम कर रहा है और अपनी आज़ाद शनाख्त खोता दिखाई दे रहा है। हाल ही में यह भी देखा गया कि जस्टिस एस ए बोबड़े ऐलानिया तौर पर वज़ीर आज़म मोदी के शान में कसीदे पढ़ने से अपने आप को रोक नहीं पाए। ज़ाहिर है मुल्क की अदलिया पर सियासी लीडरान का बढ़ता दबाव और असर साफ नज़र आ रहा है। जस्टिस गोगोई को उनका इनाम हासिल हुआ है तो उन्होंने फैसले भी कुछ इस तरह के लिए हैं जो हुकूमत चाहती थी। सबसे पहले तो अदालत का फैसला ही आखिरी कहा गया। बाबरी मस्जिद को शहीद कर राम मंदिर का दावा किया गया और जिस बेंच को बाबरी मस्जिद के फैसले के लिए मुंतखब किया गया था इसकी सदारत जस्टिस गोगोई कर रहे थे और इसका फैसला राम मंदिर यानी हिंदू पक्ष में देने का फैसला भी इसी जस्टिस गोगोई ने दिया था। इसी तरह रफाल सौदे का भी था।
जिसमें कोर्ट ने ज़्यादा कीमत रफाल पर सौदे के इल्ज़ाम की जांच को ज़रूरी नहीं बताया था। इससे कई सवाल जिनके जवाब मिलने थे वो नहीं मिले। कोर्ट को सरकार से इन सवालों के जवाब पूछने चाहिए थे। मोदी सरकार के लिए यह बड़ी राहत की बात थी, क्योंकि वो इस सौदे को लेकर कोई पारदर्शी रुख नहीं अपनाना चाहती थी। यही वो रफाल है जिसने अनिल अंबानी को सौदा देने पर दबाव बनाया था। इसके अलावा और भी फैसले जो जस्टिस गोगोई ने हुकूमत के हक में लिए हैं, खासकर फैसला रंजन गोगोई के चीफ जस्टिस रहते हुए लिया गया, वो था असम में एनआरसी लागू करने का। लंबे अरसे से बीजेपी के ऐलान नामे में यह एजेंडा भी शामिल था। इसके साथ इन पर बदनामी के भी मामले दर्ज हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट के खातून जो मुलजिम थी, इसने जस्टिस गोगोई पर असमत रेजी यानी इल्ज़ाम लगाया। जब शिकायत करता यानी ख़वातीन ने अपनी शिकायत को लेकर अवामी तौर पर आई और सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों को ख़त लिखकर जिनसी तौर पर हिरासा के बारे में तफसील बताया, तब गोगोई ने आनन फानन में छुट्टी के दिन इस मामले की सुनवाई रखी और सभी उसूलों को बालाए ताक रखकर खुद इस मामले की सुनवाई शुरू की। आखिर में मुखालिफत तो बहुत हुई, पर इस खातून को इंसाफ न मिल सका और वो इंसाफ से महरूम होना पड़ा और जस्टिस गोगोई को क्लीन चिट दी गई। इस मामले के लिए जो अलग बेंच बनाया गया था, इसमें बतौर सदर जस्टिस बोबड़े थे, जो आजकल मोदी के शान में कसीदे पढ़ते नजर आते हैं। इस फैसले के कागजात को भी आम नहीं किया गया, जो उमूमन तरीका होता है। उसके उसूलों की पामाली कर मनमानी की गई। इतना ज़रूर किया गया कि उस खातून को फिर से नौकरी दी गई और इसके रिश्तेदारों को भी मुलाजमत से नवाजा गया। कहने का मतलब यह है, इंसाफ सबके लिए अलग अलग होता है। जस्टिस गोगोई के राज्यसभा ओहदे पर फाइज होना एक तरह से इंसाफ का बाजार लगने के बराबर है, जिसकी पुरजोर मजम्मत जस्टिस लोकुर और जस्टिस कुरियन कर रहे हैं और इंसाफ से अवाम का एतमाद घटने की बात कर रहे हैं। इश्क कातिल से भी, मकतूल से हमदर्दी भी, यह बता किससे मोहब्बत की जजा मांगेगा। सजदा खालिक को भी, इबलीस से याराना भी, हशर में किससे अकीदत का सिला मांगेगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।